प्यारे बच्चो अब हम बढ़ते हैं अगले पैरेग्राफ की तरफ तेवड़्यात बाबा आले तैन्नी डॉक्टर अन्नी दिलेली आउशदे आनली आईला दिली इतने में वालित सहाब आये उन्होंने डॉक्टर की लिखी ही विदवाया लाई और मा को दी आता आईला थोड़े बरे वाटू लागले आई उठून बसली अब मा को थोड़ा अच्छा लगने लगा और वो उठके बैटी बाबा मनाले तु उठून अकोस आराम कर जेवनास मी बक्तो वालित सहाब बोले कि तुम उठो मत आराम करो खाने का मैं देखता हूँ मा का चेहरा खुशनुमा था मा को खुश देखकर हम सबको भी बहुत खुशी हुई देखा बच्चों आपने लड़का किस तरह अपनी मा की हिद्मत करता है और घर के कामों में भी मा की मदद करता है इस सबक से हमने यही सीखा कि अगर अम्मी बीमार पढ़ जाए तो किस तरह हमने उनकी खिद्मत करना चाहिए किस तरह उनका ख्याल रखना चाहिए अम्मी हमारे लिए कितना कुछ करती है अच्छा अच्छा खाना बनाती है बीमारी में हमारा ख्याल रखती है हमारी पढ़ाई लेती है तो हमारा भी फर्ज बनता है कि हमने भी हमारी अम्मी का ख्याल रखना चाहिए और घर के कामों में अपनी मा की मदद करना चाहिए